सुनाली आज बहुत खुश है आज उसका सपना पूरा होने जा रहा है आज उसे उस काम के लिए इनाम मिलने वाला है जो उसकी जिन्दगी का मकसद रहा है सुनाली अपने माता पिता की एक लौती बेटी है उन्होंने उसके पालन पोश्चन में कोई कमी नहीं रखी सुनाली का सपना है कि वो अपने माता पिता का गौरो बने वो जब छोटी थी तो उसे जब कभी मौका मिलता वो अपनी मम्मी का मेकप का सामान निकालती और मेकप शुरू कर देती इसके लिए कई बार उसे डांट भी सुननी पड़ी जब वो बड़ी हुई तो मेकप का ये शौक ही उसकी जिन्दगी का मकसद बन गया उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो अपने इस सपने को कैसे पूरा करे एक दिन उसी टीवी के विज्यापन से NISD के बारे में पता चला दूसरे ही दिन वो पहुँच गई NISD यहीं से शुरू हुआ उसकी जिन्दगी का वो मकसद जिसका वो अपने बचपन से ही इंतजार कर रही थी NISD में उसे पूरी तरह से प्रोफेशनल ट्रेनिंग हासिल करवाई गई ट्रेन और एक्सपिरेंस टीचर्स की गाइडन्स में सुनाली को मेकप की बेसिक्स के साथ साथ मौडर्न टेकनीक्स भी स्खाई गई सिर्फ यहीं नहीं उसे प्रेक्टिकल ट्रेनिंग का भी पुरा-पुरा मौका दिया गया उसे एरब्रस्ट मेकप सीखने का मौका भी मिला और फिर वो दिन आ गया जब उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा क्योंकि NISD द्वारा और्गनाईज के एक कम्पिटीशन शो में उसे कई प्राइज़ मिला फर्स प्राइज स्टुडेंट आप दा एयर सही मानु में मेकप आर्टिस्ट बनने का जो सपना उसने बच्पन में देखा था वाद सच हो गया सोनाली ने तो अपने सपने को पूरा कर लिया आप किसका इंतजार कर लिए आईए NISD में और पूरे कीजिए अपने सपने अपने अपने अपने